श्रीदेवी ने अपने देवर अनिल कपूर के साथ पर्दे पर खूब किया था रोमांस। अस्सी और नब्बे के दशक में सिनेमा पर्दे पर अपने टपोरीगिरी वाले अंदाज से सिनेमा प्रेमियों के दिलों में अभिनेता अनिल कपूर ने एक अलग जगह बनाई है। सिनेमा पर्दे पर अगर अनिल कपूर और श्रीदेवी की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री देखी जाए तो अनिल कपूर की श्रीदेवी के साथ सबसे जबरदस्त केमिस्ट्री देखी गई है। श्रीदेवी अब अनिल कपूर की भाभी है, लेकिन पर्दे पर अनिल कपूर ने सबसे ज्यादा रोमांस अपनी भाभी श्रीदेवी के साथ किया है। अनिल कपूर श्रीदेवी के साथ पहली बार नजर आए थे फिल्म मिस्टर इंडिया में, जो एक साइंस फिक्शन फिल्म थी। इस फिल्म में अनिल कपूर और श्रीदेवी के रोमांस को लोगों ने खूब पसंद किया था। और मजे की बात यह है कि इस फिल्म को अनिल कपूर के भाई बोनी कपूर ने ही बनाई थी, जो उस समय श्रीदेवी से मन ही मन प्यार करते थे। मिस्टर इंडिया के बाद श्रीदेवी अनिल कपूर की जोड़ी नजर आई फिल्म राम अवतार में और फिर यश चोपड़ा की फिल्म लम्हे में। इसके बाद ये सिलसिला यही नहीं थमा। फिल्म निर्माताओं के लिए उस समय ये जोड़ी सबसे हॉट जोड़ी थी। हर कोई इस जोड़ी को अपनी फिल्म में लेना चाहता था। उन्नीस सौ बानवे में हीर रांझा में दोनों रोमांस करते नजर आए। रूप की रानी चोरों का राजा उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई, जो काफी बड़े बजट की फिल्म थी। इस फिल्म में अनिल कपूर और श्रीदेवी का लुक एकदम अलग था। फिर गुरुदेव, लाडला और मैं बेचारा में भी इन दोनों की जोड़ी ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाया। अनिल कपूर और श्रीदेवी की जोड़ी आखिरी बार नजर आई फिल्म जुदाई में, जिसमें श्रीदेवी ने एक चैलेंजिंग किरदार निभाया था, जो पैसों की लालच में आकर अपने पति अनिल कपूर को बेच देती है। इस फिल्म को भी लोगों ने खूब पसंद किया था। जुदाई फिल्म की रिलीज से पहले बोनी कपूर ने श्रीदेवी से शादी कर ली थी। फिर इस फिल्म की रिलीज के बाद श्रीदेवी ने एक लंबा ब्रेक ले लिया था, पर अब वो फिर कुछ फिल्मों में नजर आ रही हैं। लेकिन श्रीदेवी की अपने देवर अनिल कपूर के साथ ऑन स्क्रीन रोमांस को लोगों ने खूब पसंद किया था।